हेलो दोस्तों, welcome to my channel Anam logic. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आप facebook page kaise bana सकते हो। दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा Anam Logic, यानी कि इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब किया है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, और जिसने नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपका भाई ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए बनाते रहता है। अब दोस्तों उसके बाद देखिए आपको सिंपल से क्या करना है, यहाँ पे देखिए facebook आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो तीन लाइन का बटन है दोस्तों इसके ऊपर आपको चला जाना है। इसके ऊपर जाने के बाद आपको क्या करना है, page के ऊपर चला जाना है। page के ऊपर जाने के बाद यहाँ पे देखिए पहले से आपको सजेस्ट कर रहा है कि ये जो पेजेस है इसमें आप लाइक कर लो। लाइक का मतलब ये होता है पेजेस में, जैसे कि हम यूट्यूब के ऊपर सब्सक्राइब कर देना, उस हिसाब से facebook page के ऊपर लाइक का बटन दिया हुआ रहता है। अगर आपने कोई भी page को अगर लाइक करके रखा हो तो वो page वाला अगर आप उसके page के अंदर कोई फोटोज या वीडियोस डालेगा या कोई बिजनेस से रिलेटेड कोई भी दोस्तों डालेगा, वहां पे लिख के डालेगा, तो दोस्तों आपको सबसे पहले दिखाई देगा। इसका मतलब ये होता है, समझ लो कि एक टाइप का सब्सक्राइब हो गया। तो दोस्तों अब हम किस तरीके से क्रिएट करते हैं page को। दोस्तों यहाँ पे देखिए ऊपर की तरफ क्रिएट लिखा हुआ है, तो दोस्तों इसके ऊपर हम चले जाएंगे और यहाँ पे वो पूछ रहा है कि आपके जो page का नाम क्या होगा। तो दोस्तों मैं मेरे page का नाम Anam Logic ही रखूंगा। तो यहाँ पे मैंने सिंपल सा अनम लिख दिया और लॉजिक लिख दिया। तो दोस्तों उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपल सा नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, आपकी जो कैटेगरी है वो सिलेक्ट करना है, यानी कि आपको क्या करना है कि आपको होलसेल बिजनेस करना है या टेक के बारे में आपको बताना है वगैरह वगैरह। तो आप क्या करोगे, जैसे कि मेरा चैनल टेक का है तो मैं टेक के बारे में बताऊंगा, ठीक है। तो उसके बाद information and technology company, science and tech, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे लिख सकते हो। उसके बाद इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन मैं अभी लिख देता हूँ। तो दोस्तों इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी, ये सारी चीज़ें लिख दूंगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं एक और लिखूंगा, यहाँ पे लिखा हुआ है कि, कि you can add up to three, यानी कि आप लगभग तीन ऐड कर सकते हो। तो मैं वापस से एक टैग डाल के देख लेता हूँ कि क्या आता है करके। अगर टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कोई भी वर्क होगा तो दोस्तों टेक्नोलॉजी से रिलेटेड यहाँ पे मैं डालूंगा। तो, तो दोस्तों यहाँ पे दो चीज़ें डालने के बाद यहाँ पे मैं क्या करूँगा, क्रिएट के ऊपर क्लिक कर दूंगा। तो दोस्तों जैसे ही क्रिएट के ऊपर क्लिक करते हैं तो दोस्तों ये क्या होगा कि मेरा जो Anam Logic का page है वो क्रिएट हो जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पे कॉन्टैक्ट, यानी कि आपके पास अगर कोई वेबसाइट है, ई कॉमर्स की वेबसाइट है, या आपका कोई यूट्यूब चैनल है, या आपका आप Instagram चैनल है, इस Instagram की जो लिंक है वो भी यहाँ पे पुट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपका एड्रेस डाल देना है और इसके बाद सिंपल सा नेक्स्ट कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने Instagram की लिंक डाल दिया है, उसके बाद मेरा एड्रेस डाल दिया है, उसके बाद मैंने जहाँ पे मैं रहता हूँ Surat में वो डाल दिया और पोस्ट कोड नंबर मैंने डाल दिया है। और सिंपल से आपको क्या करना है, नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट करने के बाद ये अगर आपका ऑप्शन आता है समथिंग वेंट रॉन्ग, ठीक है, प्लीज़ ट्राई अगेन, तो इसका सॉल्यूशन क्या है चलिए मैं अभी आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों सिंपल से आपको बैक निकल जाना है, सारी चीज़ें आपको बैक निकल जानी है, ठीक है। यहाँ पे बैक निकलने के बाद आपको क्या करना है, सिंपल सा हेल्प एंड सपोर्ट है ना, इसके ऊपर आपको चला जाना है। हेल्प और सपोर्ट में जाने के बाद दोस्तों आपको हेल्प सेंटर में चला जाना है। हेल्प सेंटर में जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, थोड़ा सा स्क्रॉल होगा, आपको किस चीज़ से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम हो रही है, तो यहाँ पे मुझे page से रिलेटेड प्रॉब्लम हो रही है, तो मैं इसके ऊपर चला जाऊंगा, पेजेस के ऊपर चला जाऊंगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए क्रिएट अ मैनेज अ page जो लिखा हुआ है ना दोस्तों, इसके ऊपर आपको चला जाना है, ठीक है। इसके ऊपर आपको जाने के बाद तो थोड़ा थोड़ा देर वेट करना है आपको यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए how do I create a Facebook page, तो मैं कैसे क्रिएट कर सकता हूँ facebook page को, तो यहाँ पे सिंपल सा मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा और ये आपको बताएगा कि किस तरीके से आपको facebook क्रिएट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे in the top right of Facebook tab, यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में बताया था, उसके बाद पेजेस के ऊपर मैंने क्लिक किया था, उसके बाद your number pages के ऊपर क्लिक किया, फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए क्रिएट के ऊपर मैंने क्लिक किया और उसके बाद गेट स्टार्ट किया और follow the on screen instruction के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया। अगर ये इंफॉर्मेशन हेल्पफुल रही तो यस कर देना, अगर आपको समझ में नहीं आता है तो नो कर देना। तो दोस्तों यहाँ पे नोट भी लिखा हुआ है, anyone can create a page but only official representative can create a page for an organisation, business brand और पब्लिक फिगर, ठीक है। तो मेरा तो पब्लिक फिगर है, तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा कि इसमें देखिए ये मैंने पढ़ लिया है। अब आपको सिंपल से अगर आप बाहर निकल जाओगे ना तो ये page आपको ऑटोमेटिकली यहाँ पे दिखने लगेगा। आपने इतना कर लिया, उसके बाद page के ऊपर अगर मैं क्लिक करता हूं तो मेरा जो Anam Logic का page है वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। पहले जो कि नहीं दिखाई दे रहा था बट अब दिखाई दे रहा है, क्योंकि मैंने हेल्प सेंटर में जाके उनसे हेल्प दे, देखी थी। तो जैसे ही मेरा Anam Logic का page create हो गया है तो दोस्तों यहाँ पे मैं Anam Logic के ऊपर अगर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मुझे बोलता है कि आपका जो page है वो क्रिएट हो गया Anam Logic का। आप चाहे तो व्हाट्सएप का नंबर डाल के भी आप क्या कर सकते हो, आपके जो facebook से कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आप अपना नंबर डाल के यहाँ पे सेंड कोड करोगे, व्हाट्सएप के ऊपर एक कोड जाएगा, वो कोड यहाँ पे आपको डाल देना है और उसके बाद facebook से ये क्या होगा, व्हाट्सएप आपका कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया। इसके बाद आपको ये success completing few simple state, उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है तो कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना है कि आपके ऐड प्रोफाइल पिक्चर डाल देना है। यहाँ पे एडिट के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप वो गैलरी में डायरेक्टली लेके चला जाएगा। जैसे ही गैलरी में जाएगा, यहाँ पे कोई भी एक फोटोस आप सिलेक्ट कीजिए और आपकी जो गैलरी है उसके ऊपर, मतलब कि आपके जो page के ऊपर जो फोटो आपको रखना है और यहाँ से वो सिलेक्ट कर देना और सिंपल से आपको क्या करना है, यहाँ पे डन कर देना है। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे ये पिक्चर जो है क्रॉप करके यहाँ पे रख दी है। उसके बाद यहाँ पे सिंपल सा मैं क्या करूँगा, सेव कर दूंगा। तो दोस्तों उसके बाद प्रोफाइल पिक्चर तो मैंने ऐड कर दी, उसके बाद कवर पिक्चर मैं क्या करूंगा यहाँ से ऐड कर दूंगा। तो सिंपल से इधर भी एडिट कर देना। अगर अगर कोई कवर पिक्चर हो आपकी तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि उसको लगा सकते हो। तो सिंपल सा मैंने ये कवर पिक्चर ले लिया और उसके बाद यहाँ से डन कर देना है। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि मैंने कवर फोटो भी लगा दिया है। उसके बाद सिंपल सा मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सेव कर दूंगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि मेरी कवर जो फोटो है वो भी लग चुकी है। उसके बाद नेक्स्ट कर देना। आप चाहे तो आपके जो फ्रेंड है उसको इनवाइट कर सकते हैं, उसके बाद ज्वाइन ग्रुप कर सकते हो, सी सजेस्ट ग्रुप करेगा वो आपको। उसके बाद कनेक्ट टू व्हाट्सअप आप कर सकते हो, यहाँ से आपके page को व्हाट्सअप से कनेक्ट कर सकते हो। उसके बाद क्रिएट अ पोस्ट के पोस्ट भी आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हो। उसके बाद सेटअप मैसेजिंग कर सकते हो, आप अपने मैसेजिंग का सेटअप कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे ऐड बटन के ऊपर क्लिक करके आप अपने यूट्यूब का लिंक भी रख सकते हो कि बंदा अगर आपके फेस के page के ऊपर आएगा तो वो बंदा डायरेक्टली आपके यूट्यूब चैनल के ऊपर भी चला जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप ऐड कर सकते हो। उसके बाद गेट स्टार्ट के ऊपर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पे रिकमेंडेड करेगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए गेट स्टार्ट मैं कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे देखिए Anam Logic का मैंने नाम डाल दिया है, कैटेगरी मैंने सिलेक्ट कर लिया है, ये मेरे अबाउट के बारे में बता रहा है। उसके बाद मैंने यहाँ पे कवर फोटो डाल दिया है, मैंने मेरा प्रोफाइल फोटो डाल दिया है, कॉन्टैक्ट नंबर आपको ऐड कर देना है, यहाँ पे आपको एक्शन बटन ऐड कर देना है, यहाँ पे नो हर्स अवेलेबल, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे बता दी है, ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि ये सारी चीज़ें ऐड करने के बाद ये जो आपका page है दोस्तों ये क्रिएट हो गया है। ठीक है, यहाँ पे देखिए ये page एकदम ही क्रिएट हो गया और यहाँ पे क्या बोल रहा है, एक्शन बटन भी आप लगा सकते हो या और उसके बाद क्रिएट अ पोस्ट भी कर सकते हो। और इसके बाद वाला वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि आपने जो भी पोस्ट किया है भाई दोस्तों, तो आप उसको किस तरीके से प्रमोट कर सकते हो और कितना पैसा आप उसमें लगा सकते हो, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा और आपका बिजनेस किस तरीके से ग्रो कर सकते हो। तो दोस्तों आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपने Anam Logic को फॉलो किया है तो हर प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन है, जो facebook हो गया, व्हाट्सअप हो गया, Instagram हो गया, इसकी जो भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है आपके भाई के पास, आपका इतना पता है कि जितना वो नॉलेज देगा लोगों को उतना नॉलेज उसको और मिलता रहेगा। तो इतनी बात मैं जानता हूँ। तो दोस्तों इसके लिए बोलता हूँ Anam Logic को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके रखें, आपको रोज कुछ, कुछ नया सीखने मिलेगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watch. दोस्तों अगर आपको मोबाइल एक्सेसरी का बिजनेस में इंटरेस्टेड हो तो होलसेल रेट में मेरे फ्रेंड के पास मोबाइल एक्सेसरी मिलती है। तो दोस्तों उसका नंबर भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया और एड्रेस भी, शॉप का एड्रेस भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो एक बार अगर Surat में रहते हो तो विजिट करना, अगर Surat के बाहर है तो कुरियर की सर्विस भी अवेलेबल है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.